सो गाइस, networking course की ये तीसरी वीडियो है। इस वीडियो में मैं आपको इंटरनेट कैसे वर्क करता है पूरा प्रोसीजर बताने वाला हूं, कैसे हम इंटरनेट का यूज कर पाते हैं, कैसे हम उन वेबसाइट्स को, उन जगहों को हम एक्सप्लोर कर पाते हैं जो कि जिनके जो server हैं वो यूएसए या फिर और किसी दूसरे देश में लगे हुए हैं, लेकिन हम उन्हें कैसे एक्सेस कर पाते हैं अपने घर पे बैठे बैठे। या इंटरनेट जो हम ये यूज करते हैं, हम एक दूसरे से कनेक्ट हैं, हम मेल करते हैं एक कोने से किसी दुनिया के दूसरे कोने पर, तो वो मेल हमारी कैसे एक्सचेंज होती है। तो इसका पूरा का पूरा प्रोसेस, इसके पीछे लगे लगने वाला जो भी मेंटेनेंस है, जो भी काम है, जो भी चीजें हैं, सारे फैक्टर्स आपको आज मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। सो गाइस, ये वीडियो बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है उन सभी के लिए जो ये सब जानना चाहते थे। सो गाइस, इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक गीकी Hub को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल कर लें ताकि आने वाली कोर्स की कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। साथ साथ प्लेलिस्ट सेक्शन पे जाके यहाँ पे आप networking course की प्लेलिस्ट को एक्सेस कर सकते हैं, बुकमार्क कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, जिससे आने वाली वीडियो तो बिल्कुल आपसे मिस ना हो। और साथ ही साथ आप यहाँ पे और भी बहुत सारे कोर्स यहाँ पे सीख सकते हैं। बहुत सारे कोर्स आपको मैंने यहाँ पे बना के ऑलरेडी दे रखे हैं और फ्यूचर में भी देता रहूंगा। तो अब बिना ज्यादा टाइम वेस्ट करें चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ और जानते हैं डिफरेंट टाइप्स ऑफ network के बारे में। तो गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जो हमारा इंटरनेट है, हमें क्या पता है कि हमारा जो इंटरनेट है वो कहाँ से आता है। अगर आपके घर में ब्रॉडबैंड कनेक्शन लगा हुआ है तो आपका जो ISP है वहां से एक ईथरनेट केबल आ रही होगी और वो आपके राउटर पे कनेक्ट हो रही होगी। एंड राउटर से आप या तो ईथरनेट के जरिए या फिर वाईफाई के जरिए अपने सभी डिवाइसेस में इंटरनेट एक्सेस कर पा रहे होंगे। लेकिन अभी आपको ये नहीं पता कि आपका जो इंटरनेट है वो पूरी दुनिया में कैसे कनेक्टेड है, कैसे सभी network को आपस में कनेक्ट करा गया है और इस इंटरनेट यानी इस वैन network को क्रिएट किया गया है। बहुत ही ज्यादा डीप से हमें इसे समझने की जरूरत है, तभी हमें समझ में आएगा कि ये जो इंटरनेट है वो कैसे वर्क कर रहा है और कैसे दुनिया का एक इंसान जो इस कोने में बैठा है वो दुनिया के दूसरे कोने में बैठे हुए इंसान से कांटेक्ट कर पा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आपने अगर एक व्हाट्सएप में मैसेज किया है, जैसे व्हाट्सएप में किया है, मैं व्हाट्सएप का एग्जांपल ले रहा हूँ, व्हाट्सएप के जो डाटा सेंटर्स है, सर्वर्स है, वो यूएसए कैलिफोर्निया में लगे हुए हैं। तो आप अपने फ्रेंड को जो आपके घर के बगल में भी रहता हो उसे मैसेज करते हो तो सबसे पहले क्या होता है कि वो मैसेज आपके यहाँ से जाता है और सीधा आपके फ्रेंड के पास रिसीव हो जाता है। तो गाइस, जो आपका जो मैसेज है वो आपकी तरफ से गया और आपके फ्रेंड को रिसीव हो गया। तो ये जो प्रोसेस होता है ये आपको तो लगता है कि विद इन अ सेकेंड हो गया, लेकिन होता क्या है असल में आपके जो मैसेज है वो आपके फोन से निकलकर पहले server तक जाता है जो कि यूएसए में लगा है, और वहां से वापस आकर आपके मोबाइल फोन, जो आपके दोस्त का मोबाइल फोन है, वहां रिसीव होता है। तो एक रास्ता बना होता है सेंडर और रिसीवर का, जो कि चेक पॉइंट से होकर निकलता है। वो चेक पॉइंट वो server होता है जहां से उसको सर्विस मिल रही होती है। तो ये मैटर नहीं करता कि आपके फ्रेंड कितनी दूर बैठा है, मैटर ये करता है कि आपका जो मैसेज है वो पहले server में जाएगा, इसके बाद रिसीवर के पास जाएगा। तो गाइज यहाँ पे OSI model, TCP IP model की प्रोटोकॉल, सूट्स, बहुत सारी चीजें काम करती हैं, तो उनके बारे में हम आगे वाली वीडियोस में जानेंगे। अभी हम इतना जान लेते हैं कि इंटरनेट मोटा मोटे तौर पे किस चीज पे काम करता है। तो यहाँ पे हमने समझा कि हमारा इंटरनेट है, हम जैसे वाईफाई या हम कोई मेल भेज रहे हैं, हम कोई मैसेज भेज रहे हैं, तो पहले वो server पे जाएगा, चाहे server अमेरिका में रखा हो चाहे कहीं पे भी रखा हो, जहां पे उसका server रखा है वहां जाएगा। इसके बाद वो लौट के वापस आएगा जहां रिसीव होना है उसे वहां पे। तो इस तरीके से ये वर्क करता है। इसके पीछे ओएसआई मॉडल के लेयर्स होती है, ट्रांसपोर्ट लेयर, नेटवर्क लेयर, उनमें प्रोटोकॉल्स होती हैं, सूट्स होते हैं, बहुत सारी चीजें होती हैं जो कि आप आगे जानोगे। अभी मोटे मोटे तौर पर हम समझने वाले हैं। तो यहाँ पे हमारा जो इंटरनेट है वो कैसे कनेक्ट है। अब मैंने आपको बताया व्हाट्सएप से आपने मैसेज किया, वो server तक जाएगा, उसके server यूएसए में है जैसे, तो वो जाएगा कैसे, उसका मीडियम क्या है। अब वायरलेस, ब्लूटूथ, वाईफाई तो वहां पे है नहीं कि चला जाएगा। तो गाइस उसके भी टाइप है कि आपके जो इंटरनेटवर्किंग है कि आपका वो जो जो मैसेज है server तक कैसे जाएगा और कैसे फिर वो वापस रिसीव होगा रिसीवर के पास। तो वो टाइप्स ऑफ networking में कैटेगराइज होते हैं, जो कि दो टाइप की होती हैं। उनमें से सबसे पहले तो होती है आपकी सैटेलाइट कॉन्फ़िगरेशन। सैटेलाइट में क्या होता है कि आपके जो server होते हैं वो और आपके जो यूजर्स होते हैं वो सैटेलाइट के जरिए कनेक्ट होते हैं। आप हो, जैसे आप इंडिया में रहते हो, इंडिया से आपने उस मैसेज को सेंड किया तो वो सैटेलाइट में कांटेक्ट करेगा, यहाँ पे एंटीना लगा होगा उसमें वो रिसीव होगा, इसके बाद एक यहाँ पे सेंडर होगा वो उसके डेटा सेंटर यानी server पर पहुंचा देगा, फिर server से वापस रिक्वेस्ट जाएगी और फिर उसे रिसीवर जहां पे रिसीव होना है वहां तक पहुंचा देगा। इस तरीके से सैटेलाइट वर्क करती है। लेकिन सैटेलाइट बहुत ज्यादा सक्सेसफुल नहीं है एंड बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव भी पड़ती है और हर ऑर्गेनाइजेशन अपने लिए सैटेलाइट अफोर्ड नहीं कर पाता है। कुछ गवर्नमेंटल होते हैं, कुछ बहुत ही वेल प्रोफाइल्ड जो होती हैं चीजें वो इस चीज को मैनेज कर पाती हैं, लेकिन इसका एक अल्टरनेट है जो कि 80 टू 90% यूज होता है पूरे वर्ल्ड, बल्कि 90% से भी ज्यादा, जो कि है हमारा ऑप्टिक फाइबर कनेक्शन। अब ये ऑप्टिक फाइबर कनेक्शन तो आपने देखा होगा कि आपके ऑफिसेज में है, होम पे है, लेकिन यार ये पूरे वर्ल्ड को कैसे आपस में कनेक्ट कर रहा है? तो गाइस ये पूरे वर्ल्ड को भी आपस में कनेक्ट कर रहा है, कैसे कर रहा है तो इसका एक लाइव डेमोन्स्ट्रेशन देखते हैं और जानते हैं कि कैसे ये पूरा वर्क कर रहा है, कैसे ये पूरी दुनिया को आपस में इंटरनेट में कनेक्ट कर पा रहा है। तो गाइस मैं आ चुका हूं अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पे, मैं अपने क्रोम ब्राउजर पे जाऊंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी जो ऑप्टिक फाइबर केबल होती है वो कुछ इस तरीके की होती है। तो इसमें भी ये क्या होता है कि आपकी जो कॉन्टिनेंट्स होते हैं, आपकी जो कंट्रीज होती हैं, आपस में इस केबल के थ्रू कनेक्ट होती हैं, जिसके थ्रू आपका डाटा इधर से उधर जाता है। अब अगर आपने देखा होगा आपकी नॉर्मल जो ऑप्टिक फाइबर केबल होती है वो छोटी सी होती है, ये कुछ इतनी मोटी बल्कि और भी मोटी होती है और इनके अंदर बहुत सारी वायर्स होती है, बहुत सारा bandwidth होता है। तो ये देखो समुद्र के नीचे कुछ इस तरीके से जा रही होती है जो कि पूरे समुद्र में फैली होती है। आप देख सकते हैं इमेजेस, इन्हें कहते हैं सबमरीन केबल्स। तो ये पूरे वर्ल्ड में फैली हुई है। देखो यहाँ पे आप मैप भी देख सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट होती हैं ये, आप यहाँ पे देख सकते हो। इस तरीके से इन्हें ठीक करा जाता है, मेंटेनेंस करा जाता है और इन्हें जो शिप्स होती हैं उनके जरिए एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट पे भेजा जाता है। तो ये पिक्चर्स है इसकी बहुत सारी कि कैसी होती है, ये समुद्र के नीचे कैसे जाती है, मेंटेनेंस करने के लिए कैसे उतरना पड़ता है। तो ये पूरा आप यहाँ पे देख सकते हो कैसी ये केबल दिखती है। बहुत मोटी होती है, इसमें बहुत हाई bandwidth होता है। तो एक वेबसाइट है सबमरीन केबल मैप, आप इसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगी, आप वहां से जाके इस मैप में पहुंच जाओगे। इस मैप में आपको दिख जाएगा कि आपकी कंट्री में कैसे आपके यहाँ पे कितनी सारी केबल्स आ रही है, कहाँ कनेक्टेड है। तो देखो यहाँ पे आपकी एक मुंबई के पास आ रही है, ये मुंबई में है, और इसी के साथ साथ नीचे भी आपको बहुत सारी देखने को मिलेगी, ये शायद कोची में होगी, और यहाँ पे आपको चेन्नई में भी देखने को मिलेगी। इसी के साथ साथ आपको यहाँ कोलकाता साइड, कोलकाता में तो नहीं है, बांग्लादेश में है। तो इस तरीके से आपकी यहाँ पे ये सबमरीन केबल्स आ रही हैं। तो अगर आप दिल्ली में बैठे हो, दिल्ली में बैठकर आप अपने जो दोस्त है वो भी दिल्ली में है और आप उसे व्हाट्सएप मैसेज करते हो, तो क्या होगा, आपका जो मैसेज है पहले किसी तरीके से यहाँ तक पहुंचेगा, मुंबई तक, फिर मुंबई से इन केबल्स के जरिए वो ट्रेवल करता हुआ करता हुआ इन केबल्स के जरिए जो सबसे आ, सही केबल रहेगी, जो सबसे सुटेबल केबल रहेगी, उन केबल्स के जरिए ट्रेवल करता हुआ कैलिफोर्निया जहां पे server लगे हुए हैं वहां तक पहुंचेगा। इसके बाद वो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट होगी server से और फिर वो वापस से उस मैसेज को भेजेगा आपके पास मुंबई पे वापस, और मुंबई से डायरेक्ट रिसीवर के पास जो आपका दोस्त है। तो आपको अगर बगल में भी मैसेज करना है तब भी आपकी रिक्वेस्ट व्हाट्सएप में अगर कर रहे हो तो आपकी अमेरिका जाकर ही वापस आएगी। तो यहाँ पे हम तो ये देख रहे हैं कि भाई हमारा तो मोबाइल फोन है, हमारे मोबाइल फोन पे तो ना कोई वायर लगी है ना कोई वाईफाई ले रहे हैं, हम तो डायरेक्ट सिम से चला रहे हैं। तो सिम से चलाने में कैसे हमें वायर को ये मतलब सीन हो रहा है। तो गाइस एक्चुअल में होता क्या है, ये कई तरीके की कंपनी कैटेगराइज होती है इस पूरे network को बनाने के लिए। जस्ट लाइक आपके पास जो मोबाइल फोन है उसमें आपके पास सेलुलर network होता है, जीएसएम जो होता है, एलटीई होता है, वोल्टीई होता है, तो वो वाला आपके पास network होता है। तो उस network को कौन प्रोवाइड करता है, आपका ISP, just like Airtel, Jio, Idea, Vodafone. तो वो जो आपकी आइडिया, जियो ये सब है, ये सब आपकी ISP हो गए, इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर। अब वो ISP क्या होते हैं, वो ISP अपनी सर्विस किसी और से प्रोवाइड करते हैं, मतलब किसी और से लेते हैं। अब वो लेते हैं मेन किसी दूसरे ISP से जो उससे भी बड़ा ISP है। अब वो वाला जो बड़ा वाला ISP है वो क्या करता है, वो जो होता है डायरेक्ट इन केबल पे आश्रित होता है, इन केबल पे आधारित होता है, वो इनकी सर्विस लेता है और ये पूरे वर्ल्ड में फैली होती है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो हुआई मरीन और भी बहुत सारी इक्विनिक्स, आप क्लिक कर करके देख सकते हो डिफरेंट डिफरेंट तरीके की यहाँ पे आपकी कुछ कंपनीज है जो कि पूरी केबल्स की मालिक होती है, पूरा मेंटेनेंस इनका होता है और इनको बदले में ये जो जियो एयरटेल ये ISP वाली कंपनी है पैसा देती है इनको कि इनको सर्विस मिलती रहे। तो ये सर्विसेज आप यहाँ पे देख सकते हो कितने टाइप की सबमरीन केबल है, जहां पे आप क्लिक करोगे उस सबमरीन केबल के बारे में इंफॉर्मेशन आपको निकल आएगी। ये देखो ये वाली सबमरीन है जो मलेशिया से आपको इस कंट्री से जोड़ती है। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा कि आपके यहाँ कौन सी सबमरीन केबल है। आप यहाँ पे देख सकते हो मुंबई हमारा Hub है, अगर हमें कोई मेल भेजनी है अमेरिका या हमें किसी को भी मेल भेजनी है, जैसे जीमेल में मेल भेजनी है, भले ही वो इंडिया में ही हो कहीं, लेकिन आपकी सर्विस जो आपकी जो रिक्वेस्ट है वो मुंबई से निकल के एक बार यूएसए जाएगी इन सबमरीन केबल के द्वारा और वापस से वापस आएगी यहाँ पे मुंबई से और फिर रिसीवर के पास जाएगी। तो इस तरीके से आपकी ये काम करती है। तो ये बहुत ही अलग मेथड होता है, ये आपको शायद अभी तक पता भी ना रहा हो कि सबमरीन केबल्स की भी कोई जगह होती है, कुछ ऐसा होता है जो कि वर्क करता है। तो गाइज ये आपकी पानी के नीचे बिछी होने के साथ साथ लैंड में भी बिछी होती हैं। तो लैंड में तो ज्यादा पता नहीं चलता है, लेकिन सबसे ज्यादा इनका जो एरिया है वो आपका सी के अंदर ही आता है। तो गाइस इस तरीके से आपकी जो सबमरीन केबल है वो वर्क करती है एंड 90% से ज्यादा इंटरनेट आपका इन्हीं पे आश्रित होता है। और गाइस अगर आपने social media में एक जोक भी देखा हो कि एक बार एक बूढ़ी औरत ने दो कॉन्टिनेंट के बीच का कनेक्शन काट दिया था क्योंकि उसके खेत के पास से एक वायर गुजर रही थी और गलती से उसने उसे काट दिया था। इससे क्या हुआ था कि दोनों कॉन्टिनेंट का आपस का इंटरनेट कनेक्शन ही हट गया था। तो गाइस ये इंटरनेट कनेक्शन अगर इन वायरों को काट दिया जाए तो पूरा देश, पूरा कॉन्टिनेंट इवन इंटरनेट से हट सकता है। तो इस तरीके से ये पूरा इंटरनेट आश्रित होता है। आपको मैंने सैटेलाइट बताया, सैटेलाइट पे रेयर केसेस होते हैं कि बहुत ही कम जो ऑर्गेनाइजेशन है वो वर्क करते हैं, जैसे लाइक आपका गवर्नमेंटल करता है। गवर्नमेंटल के अलावा जितने भी आपके वर्क हैं ये सब आपका ऐसे ही होते हैं। तो इसी के साथ साथ यहाँ पे आपको प्राइवेसी भी देखनी पड़ती है कि यहाँ पे आपको प्राइवेसी लगानी पड़ती है, जैसे लाइक आपका कुछ ऐसा डाटा है जो कि इंडिया से बाहर जाना ही नहीं चाहिए, जस्ट लाइक आपकी बैंकिंग डिटेल्स। तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए आपके प्रॉपर अलग तरीके के नेटवर्क बनाए जाते हैं, एक अलग तरीके का वहां पे ISP होता है। तो उसके लिए मैं आपको एक प्रॉपर आगे बताऊंगा, लेकिन अभी आप इतना समझ लीजिए ये जो पूरा नेटवर्क है इसे पब्लिक नेटवर्क कह सकते हैं या वैन नेटवर्क कह सकते हैं, जो कि पूरे वर्ल्ड वाइड होता है। तो इसे हम कैसे पता लगाएं कि हमारा जो मैसेज है, जैसे हम कोई मेल भेज रहे हैं, कहाँ पे भेजने, जैसे वेबसाइट है, अब वेबसाइट कौन सी है, आप just like W W W dot Google dot com, तो गूगल डॉट कॉम का server कहाँ पे है, I think USA की कैलिफोर्निया में है। मुझे डैम श्योर तो नहीं हूँ, लेकिन कैलिफोर्निया यूएसए में ही है, मुझे इतना पता है। तो मैं गूगल डॉट कॉम पे अगर क्वेरी भेजता हूं तो मेरी क्वेरी कहां से निकलती हुई कैसे जा रही है और कैसे, मतलब कहां कहां से उसे गुजरना पड़ रहा है, अगर मुझे वो पता करना है तो मैं कैसे पता करूंगा। तो गाइस मेरे पास देखो यहाँ पे what is my IP address, ये मेरे पास एक वेबसाइट है। तो यहाँ पे मेरा करंटली जो पब्लिक आईपी है जो कि पूरे वर्ल्ड में एक्सेस हो सकता है मेरा, वो ये रहा, ठीक है। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूं तो ये देखो मेरा जो ISP है क्लिकियन है, ये आ रहा है, मेरा होस्ट नेम आ रहा है, साथ साथ मैं कहाँ का हूँ, सिटी और इंडिया, ये सब मेरा लिखा हुआ आ रहा है। तो अगर मैं चाहता हूं कि मैं गूगल डॉट कॉम से कॉन्टेक्ट में हूं तो गूगल डॉट कॉम पे मैं अगर कोई क्वेरी भेज रहा हूं, जैसे कि मैं सिंपली गूगल सर्च करता हूं, यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूं गूगल, G O O G L E, तो गूगल डॉट कॉम अगर मैं यहाँ पे करता हूं, मैप्स खुल रहा है गूगल। अब गूगल में मैं सर्च करता हूं, कुछ भी सर्च करता हूं, जस्ट लाइक मैं करता हूं इंडिया, इंडिया में सर्च करता हूं, तो ये जो क्वेरी है ये देखो मेरे को रिजल्ट आ गए। कितनी जल्दी रिजल्ट आ गए, इतनी देर में, जितनी देर में मेरे रिजल्ट आया, मेरी जो ये इंडिया नाम की क्वेरी है ये यूएसए गई है और वापस आ गई है। तो हम कैसे पता करें कि ये यूएसए में जो जा रही है उसके बीच में कितने कितने चेक पॉइंट है, कौन कौन से ISP हैं। तो गाइस उसके लिए क्या होता है, आपको सिंपली अपना यहाँ पे सीएमडी खोल लेना है, सीएमडी, और सीएमडी को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर लेना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। और यहाँ पे आपको क्या करना है, उस वेबसाइट का या उस आईपी का नाम टाइप करना है जहां के आपको रिक्वेस्ट लेनी है, ठीक है। उससे पहले क्या करना है, इसका रूट ट्रेस करना है। तो आपको एक कमांड लगानी है ट्रेसर्ट और वेबसाइट का नाम, जैसे W W W dot Google dot com. तो मैं फटाफट से इसे टाइप कर देता हूँ W W W dot Google dot com, enter मारूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो थर्टी होप्स का यहाँ पे एक रूट चलेगा। अब रूट में क्या है कि आपकी आईपी एड्रेस आएगी, देखो मेरी आईपी एड्रेस है one zero three dot one three four से, तो ये देखो मेरा ten dot seventy dot one nine five dot one ये मेरा प्राइवेट आईपी है जो मेरे राउटर के बाद मेरी मशीन को मिला हुआ है। अगर मैं यहाँ पे विंडो प्लस are दबा के N C P A dot C P L पे जाऊं और यहाँ पे मैं अपना एडेप्टर सेटिंग्स पे मैं आपको अपना आईपी दिखा दूं प्रॉपर्टीज पे जाके, ये रहा मेरा आईपी वर्जन फोर, तो आप यहाँ पे देख सकते हो ten dot seventy dot one nine five dot two zero nine ये मेरा प्राइवेट आईपी है। तो सबसे पहले मेरा वो वाला आईपी आ गया, इसके बाद मेरा जो प्राइवेट के बाद पब्लिक आईपी है one zero three dot one three four ये वाला, ये देखो आप यहाँ पे भी देख सकते हो वही वाला मेरा आईपी आ रहा है। इसके बाद ये देखो एक और आईपी आ रहा है ten dot two five three dot seventy dot seventy, इसको अगर मैं यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी करता हूं और इसे मैं जाके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूं और इसे मैं इसका जो चेकअप है मैं देखता हूं कि आईपी एड्रेस कहां का दिखाता है, तो देखते हैं क्या आईपी एड्रेस का हमारा यहाँ पे रिजल्ट आता है। तो गाइस ये वाला जो आईपी था ये आईपी मेरे खुद ISP वाले का है, जो जिससे मैं सर्विस ले रहा हूँ गाजियाबाद में, ये वो भी, तो ये यहाँ पे सिंपली गाजियाबाद लिखा हुआ आ गया। इसके बाद मैं अगर यहाँ पे 74 वाली आईपी को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ तो आप देखना मेरा आईपी क्या आएगा। मैं दोबारा से इसे रन कर देता हूँ, इस बार देखते हैं हमारा आईपी क्या आता है, क्योंकि यहाँ से हम, मेरी जो रिक्वेस्ट है वो मेरी पहले प्राइवेट यहाँ से निकलेगी प्राइवेट network से, इसके बाद जाएगी मेरे ISP पे, फिर ISP के बाद देखो ये जा रही है ISP गूगल पे। देखो गूगल का आईपी था ये, अब ये गूगल का कहाँ पे है, नॉट लोकेटेड दिखा रहा है क्योंकि कई बार इनकी सर्विसेज नहीं दिखाता, तो कॉन्टिनेंट दिखा रहा है नॉर्थ अमेरिका, तो यहाँ से डायरेक्ट फिर वो नॉर्थ अमेरिका निकल गई है क्वेरी और यूनाइटेड स्टेट्स में पहुंच गई है। इसके बाद क्या हो रहा है, एक सौ आठ ये वाली आईपी है, इसे भी देख लेते हैं ये क्या चीज है भाई। तो यहाँ पे पर जो server होगा उसकी भी एक आईपी आएगी और आपका जो भी वहां पे ISP होगा उनकी तरफ से उसकी भी आईपी आएगी एंड प्रॉपर वहां पे उसकी वो भी लेंथ भी आ जाएगी, मतलब लॉन्गिट्यूड लैटिट्यूड कहते हैं जिसे। तो यहाँ पे देखो ये भी नॉर्थ अमेरिका की है। इसके बाद लास्टली आपके पास ये देखो यहाँ पे टू वन सिक्स डॉट ये वाली है, तो इस यहां से आपको उसकी मेन आईपी मिल जाएगी जो server की आईपी है, जहां से आपकी रिक्वेस्ट प्रोसीड होकर आपके पास आ रही है। तो ये वाली जो हमारी आईपी एड्रेस है देख लेते हैं ये कहाँ की है, कहां से हमें ये रिक्वेस्ट एक्सेप्ट होके हमारी जो रिजल्ट क्वेरी है वो हमें मिल रही है। तो ये देखो ये भी हमारी नॉर्थ अमेरिका की है, स्टेट रीजन ओक्लाहोमा। इसका मतलब जो हमारा जो ये देखो सिटी भी दिखा रहा है प्रायोर, तो मतलब इस सिटी में हमारे जो ये गूगल है वो वाला server लगा है जिससे हमें इंडिया की क्वेरी का रिजल्ट मिला है। तो यहां से हम ये समझ गए कि हमें कहीं का भी पता करना है तो हम कैसे पता कर सकते हैं। अब जस्ट लाइक मैं आपको यहाँ पे दिखा दूं, अगर मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ कुछ और जो कि मैं डिफरेंट तरीके से सर्च करता हूँ, जस्ट लाइक मैं कोई वेबसाइट ले लेता हूँ जो इंडिया की वेबसाइट है। अब इंडिया की वेबसाइट में कैसे लेता हूँ, जस्ट लाइक मैं यहाँ पे ले लेता हूँ परिवहन, परिवहन की एक वेबसाइट है इंडिया की, परिवहन गवर्नमेंट की है जिससे लाइसेंस वाइसेंस बनते हैं, परिवहन डॉट गॉव डॉट इन, ठीक है। अब मैं इसका एड्रेस यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ क्योंकि इसके जो server है वो इंडिया में ही लगे हुए होंगे, मुझे ऐसा पता है कि इसके जो server हैं वो इंडिया में ही लगे हुए होंगे। तो मैं इसको ट्रेस आउट करता हूं तो देखते हैं हमारा इसका जो रूट है वो क्या आता है।
तो इसका जो रूट है, पहले मेरा जो मेरा प्राइवेट आईपी है वो आया है, इसके बाद मेरा ISP का आईपी आना चाहिए। ये देखो ये मेरा पब्लिक आईपी आ गया, इसके बाद ISP का आईपी आएगा 10.253 एंड इसके बाद यहाँ पे मेरे को वो आईपी मिल जाएगा जहां पे इसका server लगा होगा। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ, सिंपली यहाँ पे जाके पेस्ट कर देता हूँ एंड इसके बाद देखते हैं कि ये वाला आईपी एड्रेस कहाँ को बिलोंग करता है, कहाँ से ये मतलब server हमारा लोकेट हो रहा है और वहां से हमारी जो रिक्वेस्ट है कैसे वहां से आ रही है। तो ये देखो एशिया में ही है, इंडिया में ही है। अब ये पर्टिकुलर तो नहीं बता रहा, ये महाराष्ट्र के पास दिखा रहा है, तो वहीं पे इसका server लगा हुआ है। तो ये जो आपका लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड है वो सब डिटेक्ट हो जाता है और इसका जो ब्रॉडबैंड कनेक्शन है और ये डिफरेंट कुछ चीजें होती हैं जो कि नहीं दिखाती हैं, क्योंकि गवर्नमेंटल जो चीज होती है वो थोड़ी सी सिक्योरिटी प्राइवेसी वाली होती है, इसलिए प्रॉपर तो नहीं दिखाता है, लेकिन हाँ पुलिस इन सब के पास ये प्रॉपर रिकॉर्ड होता है। तो इस, इस तरीके से आप पता कर सकते हो कि आपका इंटरनेट है वो कहाँ से किस चीज के लिए कितनी दूर ट्रेवल करके आपकी रिक्वेस्ट को प्रोसीड कर रहा है और आपके पास वापस आ रहा है। तो इस, इस तरीके से आपका इंटरनेट वर्क कर रहा है। आप एक छोटा सा व्हाट्सएप मैसेज भी भेजते हो अपने दोस्त को, आपके बगल में भी बैठा है, तब भी वो मैसेज एक बार यूएसए के डाटा सेंटर में server में जाएगा, प्रोसीड होगा, इसके बाद आपके रिसीवर दोस्त के पास चला जाएगा। तो आपके एक छोटे से मेल को भी पूरा ट्रेवल करना पड़ता है। तो गाइस ये जो आपकी सबमरीन केबल्स होती है, तो ये जो सबमरीन केबल है आपकी, इसमें क्या है कि आपको जो डाटा ट्रेवल करता है, अगर आपकी ये वायर्स कट जाती हैं तो आपका कनेक्शन पूरे देश का पूरी वर्ल्ड से हट जाएगा। ये कनेक्शन बनाने का काम इन सबमरीन केबल्स का ही होता है। गाइस एक्चुअल में इंटरनेट की कोई कॉस्ट नहीं होती, इंटरनेट आपका सब फ्री होता है। जो bandwidth आपको मिलती है, आपका डाटा जो आपको मिलता है, वो एक्चुअली उसमें जो आपको पे करना होता है वो एक्चुअल में आपको इंटरनेट का डाटा पैक का पे नहीं करना होता है। एक्चुअल में आपको थोड़ी सी वहां पे मेंटेनेंस जो उसका चार्ज होता है वो देना होता है और उसके बदले में आपको उसकी सर्विस मिलती है। मेंटेनेंस का चार्ज दो और सर्विस लो, यहाँ पे ये फंडा चलता है। तो यहाँ पे अगर आपका मुंबई का कोई लाइन खराब हो गई है, कोई डिफॉल्ट आ गया या मेंटेनेंस का काम चल रहा है, तब आपकी रिक्वेस्ट कहीं और से जाएगी। और अगर आपने कभी नोटिस किया हो कि आप कोई ऐसी वेबसाइट को एक्सेस करना चाह रहे हो जिसके सर्विस मतलब जो डाटा सेंटर्स है सर्वर्स वाले वो किसी ऐसी कंट्री में लगे हो जहां पे आपको ट्रैवल करके आपके डाटा को जाने में काफी देर लगती है, तो आपने हमेशा नोटिस किया होगा वहां की वेबसाइट बड़ी स्लो लोड होती है। तो इस इसीलिए वो स्लो लोड होती है क्योंकि उनको जो ट्रैवल करना पड़ता है काफी ज्यादा ट्रैवल करना पड़ता है, डिफरेंट डिफरेंट आपके इन केबल्स को चेंज करना पड़ता है क्वेरी इधर से उधर जाने के लिए। तो गाइस कई बार इस तरीके की डिफॉल्ट आपको डिफॉल्ट देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस ये जो आपकी सबमरीन केबल्स है ये पर्टिकुलर कुछ आपकी ब्रांड्स है जो कि ब्रांड्स नहीं कंपनी कह सकते हैं, जैसे इक्विनिक्स हो गई, हवाई हो गई, तो ये सब इनको ऑन करती है और इनका जो मेंटेनेंस का खर्चा है वो इनको खुद देना पड़ता है। और ये जो चार्ज करती है ISP वालों से करती है, जैसे इंडिया में एयरटेल है आपका, आइडिया है, वोडाफोन है, उन सबको ये सर्विस प्रोवाइड करती है अपनी और उनसे कुछ चार्ज लेती है जिनसे इनका मेंटेनेंस चलता है और इनका भी काम चलता है। तो इस तरीके से आपका इंटरनेट वायर मीडियम के थ्रू पूरे वर्ल्ड में एक अच्छा कनेक्शन बनाता है जो कि 90 टू 95% यूज होता है।
और बाकी 5% के लिए आपकी Satellites यूज होती हैं। तो गाइस इस तरीके से आपका पूरा इंटरनेट वर्क करता है। कोई भी ऐसा मीडियम आप मत समझना कि आप व्हाट्सएप मैसेज करते हो तो वो सैटेलाइट के जरिए आपके दोस्तों पे पहुंच जाता है, नहीं होता ऐसा, वायर मीडियम के थ्रू जाता है। तो इस तरीके से ये पूरा इंटरनेट वर्क करता है। इवन आप मेल करते हो, यूट्यूब में वीडियो देखते हो, गूगल में सर्च करते हो, सब इन वायर मीडियम के थ्रू ही इन पे ट्रेवल करके यूएसए के server पे, मतलब जहां पे भी server लगे वहां तक जाता है और वापस रिफ्लेक्ट होके आता है। तो इस तरीके से पूरा वर्ल्ड में ये वर्क करता है। तो यहाँ पे आपको एक क्लियरिटी हो गई होगी कैसे ये वर्क करता है। तो आपको जो डाटा है वो कैसे सेंड होता है, रिसीव होता है, कितनी लेयर्स होती है, कितनी प्रोटोकॉल्स होती है, उसके बारे में हम ओएसआई मॉडल में या टीसीपी आईपी मॉडल या उनकी प्रोटोकॉल सूट में जानेंगे। अभी हमें इतना बेसिक मोटा मोटा जानना था तो हमने जान लिया कि इंटरनेट कैसे वर्क कर रहा है। तो I hope आपको यहाँ पे कोई क्लियरिटी हो गई होगी इंटरनेट कैसे वर्क कर रहा है। अगर थोड़ी सी भी आपको यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग हो रही है तो एक बार वीडियो को दोबारा देख लो, और अगर कोई भी यहाँ पे डाउट हो रहा है कि आप कुछ भी थोड़ा सा भी डाउट हो रहा है तो जरूर से मुझसे पूछना, कमेंट करके पूछ लेना कि यहाँ पे ऐसा क्यों से हो गया, मतलब जो भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए मैं जरूर आपको उसका कंफ्यूजन दूर करने की कोशिश करूंगा। तो गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही। इंटरनेट कैसे वर्क करता है मैं ऐसी आशा करता हूं कि आपको थोड़ा बहुत तो समझ में आ गया होगा। तो गाइस मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, हेल्दी रहें एंड स्टे हेल्दी। जय हिंद।